हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज Mahatma ghandhi ji द्वारा जो प्रमुख आंदोलन संचालित किए गए हैं उनको हम एक ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे कि जिसको आप एक बार ये वीडियो देख लेते हैं तो ये Mahatma ghandhi ji द्वारा जो संचालित आंदोलन है आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए Mahatma ghandhi ji द्वारा जो संचालित आंदोलन है उसका ट्रिक को देखते हैं। तो ट्रिक है दोस्तों आपका कि Mahatma ghandhi जी चंपारण से खेड़ा गए तथा अहमदाबाद मिल मजदूरों से खिलाफत करा के असहयोग कराया और नमक बनाकर अंग्रेजों से देश छुड़ाया। दोस्तों एक या दो बार ये आप बोलेंगे तो आपको ये तुरंत याद हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं। चंपारण का मतलब यहाँ पे है दोस्तों, यहाँ चंपारण, चंपारण का अर्थ है चंपारण आंदोलन। चंपारण जो आंदोलन है 1917 में हुआ है। खेड़ा मतलब होता है खेड़ा का आंदोलन 1917 में किया गया है। अहमदाबाद मिल जो है 1918 में किया गया था और खिलाफत आंदोलन जो है 1920 में किया गया था। असहयोग आंदोलन जो है 1920 में किया गया था। और नमक आंदोलन का मतलब हो गया दोस्तों, यहाँ पे एक नमक आंदोलन भी होता है। इसका अर्थ यहाँ पे आप लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन जो 1930 में हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन ये 1942 में हुआ था। ये आपका ट्रिक है दोस्तों, एक या दो बार ये बोलते हैं तो आपको ये ट्रिक याद हो जाएगा कि Mahatma ghandhi जी चंपारण से खेड़ा गए तथा अहमदाबाद मिल मजदूरों से खिलाफत करा के असहयोग कराया और नमक बनाकर अंग्रेजों से देश छुड़ाया। सत्रह सत्रह याद करना है, सन याद करना है दोस्तों, तो पहले सत्रह सत्रह कीजिए, अट्ठारह सत्रह सत्रह अट्ठारह, बीस और बीस, तीस और बयालीस, इस तरह आपको याद करना है। चलिए देख लेते हैं पूरा एकदम। देखिए पहला जो चंपारण सत्याग्रह हुआ है 1917 में हुआ है। खेड़ा सत्याग्रह 1917 में, अहमदाबाद मिल जो मजदूर आंदोलन हुआ था 1918 में, खिलाफत आंदोलन 1920 में, असहयोग आंदोलन 1920 में, नमक आंदोलन 1930 में, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में। ये प्रमुख युद्ध है दोस्तों, इसको आप एक या दो बार याद कीजिएगा। देखिए एक बार और लास्ट में जाते जाते आपको सुना दे रहे हैं कि Mahatma ghandhi जी चंपारण से खेड़ा गए तथा अहमदाबाद मिल मजदूरों से खिलाफत करा के असहयोग कराया और नमक बनाकर अंग्रेजों से देश छुड़ाया। आप एक या दो बार पढ़िएगा तो ये आपको ट्रिक याद हो जाएगा। इससे एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.